ओम श्री परमात्मने नमः। अथर्ववेदीय श्रीरामोत्तरतापनीयोपनिषद शांति पाठ। ओम भद्रम कणेभि ओम शांति शांति शांति। प्रथम खंड। काशी एवं तारक मंत्र की महिमा। ओमकार रूप पुरुषोत्तम राम के चार पाद। ओम बृहस्पति ने याज्ञवल्क्य से पूछा, ब्राह्मण, जिस तीर्थ के सामने कुरुक्षेत्र भी छोटा लगे, जो देवताओं के लिए भी देव पूजन का स्थान हो, जो समस्त प्राणियों के लिए परमात्म प्राप्ति का निकेतन हो, वह कौन है? यह प्रश्न सुनकर याज्ञवल्क्य ने उत्तर दिया, निश्चय ही अविमुक्त तीर्थ ही प्रधान कुरुक्षेत्र सत्यकर्म का स्थान है। वही देवताओं के लिए भी देव पूजा का स्थान है। वही समस्त प्राणियों के लिए परमात्म प्राप्ति का निकेतन है। अतः जहाँ कहीं भी जाएं उस अविमुक्त तीर्थ को ही प्रधान कुरुक्षेत्र माने। वही देवताओं के लिए भी देव आराधन का स्थान है। वही संपूर्ण प्राणियों के लिए पर ब्रह्म प्राप्ति का स्थान है। यही जीवों जीव के प्राण निकलते समय भगवान रुद्र तारक ब्रह्म का उपदेश करते हैं, जिससे वह अमृतमय होकर मोक्ष प्राप्त कर लेता है। इसलिए अविमुक्त काशी का ही सेवन करें, अविमुक्त तीर्थ का कभी परित्याग ना करें। ठीक ऐसी ही बात है। इस प्रकार याज्ञवल्क्य ने समझाया। तदंतर भारद्वाज ने याज्ञवल्क्य जी से पूछा, भगवान, कौन तारक तारने वाला है और कौन तरता है? इस प्रश्न के उत्तर में वे प्रसिद्ध याज्ञवल्क्य मुनि बोले, तारक मंत्र इस प्रकार होता है, दीर्घ आकार सहित अनल रेफ रकार हो और वह रेफ बिंदु अनुस्वर से पहले स्थित हो। उसके बाद पुनः दीर्घ स्व स्वर विशिष्ट रेफ हो और उसके अनंतर माय नमः ये दो पद हों। इस प्रकार राम रामाय नमः यह तारक मंत्र का स्वरूप है। इसके सिवा राम पद के सहित चंद्राय नमः और भद्राय नमः ये दो मंत्र भी तारक ही हैं। ये तीन मंत्र क्रमशः ओमकार स्वरूप, तत्स्वरूप और ब्रह्म स्वरूप हैं। ये ही क्रमशः सत, चित्त और आनंद नाम धारण करते हैं। इस प्रकार इनकी उपासना करनी चाहिए। ओमकार में प्रथम अक्षर आकार है, दूसरा अक्षर उकार है, तीसरा अक्षर मकार है, चौथा अक्षर अर्धमात्रा है, पंचम अक्षर अनुस्वर है, और छठा अक्षर नाद है। इस प्रकार छह अक्षरों वाला तारक मंत्र होता है। यह सबको तारने वाला होने से तारक कहलाता है। उस ओमकार अथवा राम इस बीज मंत्र में अक्षर को ही तुम तारक ब्रह्म समझो, वही उपासना के योग्य है, यूँ जानना चाहिए। वह गर्भ, जन्म, जरा अवस्था, मृत्यु तथा सांसारिक महान भय से भली भांति तार देता है, इसलिए तारक इस नाम से उसका कथन किया जाता है। जो ब्राह्मण इस तारक मंत्र का सदा जप करता है, वह संपूर्ण पापों को पार कर जाता है, वह मृत्यु को लांघ जाता है, वह ब्रह्म हत्या से तर जाता है, वह भ्रूण हत्या से तर जाता है तथा वह वीर हत्या से तर जाता है। इतना ही नहीं, वह संपूर्ण हत्याओं से तर जाता है, वह संसार से तर जाता है, सबको पार कर जाता है। वह जहाँ कहीं भी रहता हुआ अविमुक्त क्षेत्र काशी धाम में ही रहता है। वह महान होता है, वह अमृतत्व को प्राप्त होता है। इस विषय में कहा गया है कि सुमित्रा नंदन लक्ष्मण जी प्रणव के आकार अक्षर से प्रादुर्भूत हुए हैं। ये जागृत के अभिमानी विश्व के रूप में भावना करने योग्य हैं। ये ही चतुर्व्यूह में संकर्षण रूप हैं। शत्रुघ्न स्वप्न के अभिमानी तेजस रूप हैं। इनका आविर्भाव प्रणव के उ अक्षर से हुआ है। चतुर्व्यूहों में इन्हीं की प्रद्युम्न संज्ञा है। भरत जी सुसुप्ति के अभिमानी प्राज्ञ रूप हैं। ये प्रणव के म अक्षर से प्रकट हुए हैं। चार व्यूहों में इन्हीं को अनुरुद्ध कहा गया है। भगवान श्री राम प्रणव की अर्धमात्रा रूप हैं। ये ही तुरीय पुरुषोत्तम हैं। ब्रह्मनाद ही इनका एकमात्र विग्रह है। चतुर्व्यूह में ही ये वासुदेव नाम से प्रसिद्ध हैं। श्री राम के सामीप्य मात्र से जो संपूर्ण देहधारियों की उत्पत्ति, पालन और संहार करने वाली है, वे जगत जगददायिनी विदेह नंदिनी सीता नाद बिंदु स्वरूपा है। वे ही मूल प्रकृति के नाम से जानने योग्य हैं। प्रणव से अभिन्न होने के कारण ही उन्हें ब्रह्मवादी जन प्रकृति कहते हैं। ओम यह अक्षर अविनाशी परमात्मा है। यह प्रत्यक्ष दिखने वाला संपूर्ण जगत उसका ही उपाख्यान है, उसी की महिमा का प्रकाशन करने वाला है। जो पहले हो चुका है, जो अभी वर्तमान है तथा जो भविष्य में होने वाला है, वह संपूर्ण जगत ओमकार ही है तथा जो ऊपर बताए हुए तीनों कालों से अतीत दूसरा कोई तत्व है, वह भी ओमकार ही है। ओमकार नाम है परमात्मा नामी। नाम और नामी में कोई अंतर नहीं है। यह दिख, दिखाने के लिए ही यहाँ सब कुछ ओमकार बताया गया है। निश्चय ही यह सब ब्रह्म है। यह सर्वंतर्यामी आत्मा भी ब्रह्म है। इस परमात्मा के चार पाद हैं। यद्यपि परमात्मा एक और अखंड है, तथापि उसके संपूर्ण स्वरूप का बोध कराने के लिए ही उसमें चार पादों अंशों की कल्पना की गई है।
जागृत यानी स्थूल जगत, स्वप्न अर्थात सूक्ष्म जगत, सुसुप्ति प्रलय अवस्था अर्थात कारण तत्व में लीन जगत तथा इन सबसे अतीत विशुद्ध ब्रह्म, ये ही समग्र परमेश्वर के चार पाद अथवा अंश हैं। श्री राम तत्व के वर्णन में राम यह बीज ही प्रणव है तथा पुरुषोत्तम राम संपूर्ण परमेश्वर है। इनके चार पाद या अंश हैं। लक्ष्मण, शत्रुघ्न, भरत तथा कौशल्य नंदन श्री राम, ये चारों मिलकर ही संपूर्ण राम है। जैसे सब कुछ ओम है वैसे ही राम भी है। राम और ओम में महात्म्य और महिमा की दृष्टि से कोई अंतर नहीं है। अतः यह संपूर्ण जगत श्री राम की ही महत्ता का प्रकाशन कर रहा है। जागृत अवस्था की भांति यह संपूर्ण स्थूल जगत जिसका अव्यय संस्थान शरीर है, जो बहिप्रज्ञ है, जिसका ज्ञान इस बाह्य जगत में सब ओर फैला हुआ है, भू भुव आदि सात लोक ही जिसके सात अंग हैं, पांच ज्ञानेन्द्रियां, पांच कर्मेंद्रियां, पांच प्राण और चार अंतःकरण, ये उन्नीस समष्टिकरण ही जिसके मुख हैं, जो इस स्थूल जगत का भोक्ता अर्थात इसको जानने और अनुभव करने वाला है, ऐसा वैश्वानर विश्वरूप पुरुषोत्तम ही संपूर्ण परमेश्वर का पहला पाद है। लीला पुरुषोत्तम श्री राम के चार पादों में से प्रथम पाद श्री लक्ष्मण जी हैं। ये शेषनाग के रूप में अखिल विश्व के आश्रय होने के कारण ही विश्व अथवा वैश्वानर वैश्वानर नाम धारण करते हैं तथा श्री राम की प्राप्ति के लिए प्रथम उपाय है श्री लक्ष्मण जी की आराधना, अतएव उन्हें प्रथम पाद कहा गया है। वे सदा जागरूक स्थिति में रहते हैं, अतएव जागृति स्थान है। बाहर की संपूर्ण बातों को जानने में सतत सावधान रहने के कारण उन्हें बहिप्रज्ञ कहा गया। भूर्भुवः आदि सात लोक अथवा तल अतल आदि सात पातालों की स्थिति उनके ही अंगों पर है, अतएव वे सप्तांग हैं। पुराण, न्याय, मीमांसा और धर्मशास्त्र, व्याकरण, ज्योतिष, छंद, कल्प, शिक्षा एवं निरुक्त, ये छह अंग ऋक, साम, यजु एवं अथर्व, ये चार वेद तथा आयुर्वेद, धनुर्वेद, गांधर्व वेद, अर्थशास्त्र और दर्शन, ये सब मिलकर उन्नीस विद्याएं श्री लक्ष्मण जी के मुख में स्थित हैं। अर्थात अपने मुख द्वारा वे इन विद्याओं का वर्णन करने में समर्थ हैं, अतएव उन्हें एकोनविंशति मुख कहा गया है। संकर्षण रूप से प्रलय काल में अपनी मुखाग्नि द्वारा समस्त स्थूल जगत को वे ग्रस लेते हैं, अतः स्थूल भुक है। मन की सूक्ष्म वासना द्वारा कल्पित मनोमय जगत ही स्वप्न कहलाता है, अतः स्वप्न पद यहाँ सूक्ष्म जगत का ही बोधक है। वह सूक्ष्म जगत ही जिसका स्थान है, जो अनंत प्रज्ञ है, अर्थात जिसका ज्ञान सूक्ष्म जगत में व्याप्त है तथा जो पूर्वोक्त सात अंगों और उन्नीस मुखों से युक्त है, वह प्रविक्त सूक्ष्म जगत का भोक्ता, जगत के सूक्ष्म तत्वों का अनुभव करने वाला तेजस प्रकाश स्वरूप हिरण्यगर्भ उस पूर्णतम परमेश्वर का द्वितीय पद है। श्री राम पक्ष में श्री शत्रुघ्न ही पूर्णतम परमात्मा श्री राम के द्वितीय पाद अंश हैं। लक्ष्मण जी की अपेक्षा दूसरे होने के कारण ये द्वितीय हैं। प्रद्युम्न काम के अंश होने से ये सबके मन में स्थित रहते हैं। स्वप्न अवस्था में अन्य इंद्रियों के सुप्त हो जाने पर भी मन अपना कार्य करता रहता है। अतः मन के साथ उसमें निवास करने वाले मनोभाव रूप शत्रुघ्न जी की भी स्वप्न में स्थिति रहती ही है, इसीलिए उनको स्वप्न प्रस्थान कहा गया है। मन में स्थित होने से वे अंतःकरण की बातों को जानते हैं, इसलिए अंतःप्रज्ञ हैं। जैसे स्थूल जगत का भार शेष रूपधारी लक्ष्मण पर है, उसी प्रकार सूक्ष्म लोकों का भार समष्टि मन में स्थित प्रद्युम्न काम पर है। समष्टि मन ही समस्त सूक्ष्म लोकों का आधार है। उसमें रहने वाले संकल्पमय प्रद्युम्न ही उस भार को वहन करते हैं। वे शत्रुघ्न से अभिन्न हैं। अतः भू आदि सात सूक्ष्म लोकों का भार जिनके अंगों पर है, वे शत्रुघ्न जी भी सताम सप्तांग हैं। उन्नीस उन्नीस मुख पूर्वोक्त समझने चाहिए। जो सूक्ष्म लोकों का अधिष्ठाता है वह सूक्ष्म तत्वों का भोक्ता और अनुभव करने वाला होगा ही। अतः शत्रुघ्न जी ही प्रविक्त भुक हैं। तेजस का अर्थ यहाँ तेजोमय परम कांतिमय है। प्रद्युम्न काम के स्वरूप होने से शत्रुघ्न का सौंदर्य अप्रतिम है, अतः वे तेजस कहे गए हैं। ओम शांति शांति शांति।